नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं दोस्तों आप सभी की सेवा में कुछ महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करेंगे काली जीरी के उपयोग के बारे में एवं इसके लाभ तथा इसके संबंध में जानकारियाँ। तो सबसे पहले हम जानते हैं दोस्तों कि काली जीरी होती क्या है। काली जीरी एक औषधीय पौधा है। यह देखने में या आकार में छोटी होती है। यह स्वाद में थोड़ी तीखी और तेज होती है और इसमें जरा सा तीखापन भी पाया जाता है। इसके पौधे का स्वाद कड़वा होता है। यह हमारे मन एवं मस्तिष्क को ज़्यादा तीव्र कर देती है। यह बहुत लाभकारी पौधा होता है दोस्तों। यह गर्म तासीर का होता है। सामान्यतः यह जीरे जैसा होता है, लेकिन इसका रंग काला होता है और आम जीरे से कुछ मोटा होता है। यह काला जीरा से अलग होती है दोस्तों। काली जीरी को किन किन नामों से जानते हैं हम ये देखते हैं दोस्तों। इसे आम भाषा में काली जीरी कहते हैं, लेकिन इसके अलग अलग नामों को जान लेना भी बहुत आवश्यक है, क्योंकि हर जगह ये काली जीरी के नाम से नहीं मिलता है दोस्तों। अंग्रेजी में इसे ब्लैक क्यूमिन सीड कहा जाता है। संस्कृत में कटु जीरक और अरण्य जीरक कहते हैं। मराठी में कटु जीरे, गुजराती भाषा में इसको काली जीरी ही कहते हैं। लैटिन भाषा में वर्नोनिया एंथेलरमिटिका कहा जाता है। काली जीरी के लाभ दोस्तों, जी हाँ दोस्तों, सबसे महत्वपूर्ण बात है कि इसके लाभ क्या क्या हैं। यह एक औषधीय पौधा है और बहुत सी बीमारियों को दूर करने में मदद करता है। इसके मुख्य उपयोग हम आपको बता रहे हैं दोस्तों। शुगर, जी हाँ दोस्तों, शुगर पर नियंत्रण करता है, बालों की देखभाल और वृद्धि में लाभ करता है, चर्म रोगों में फ़ायदेमंद होता है, कोलेस्ट्रॉल घटाने में मदद करता है, पाचन शक्ति बढ़ाता है, पेट के कीड़े नष्ट करने में कारगर होता है, खून साफ करता है, सफ़ेद दाग भी मिटाता है, यानी कि कुष्ठ रोग को भी ख़त्म करता है, पेशाब संबंधी समस्याओं में फ़ायदा करता है, गर्भाशय के स्वास्थ्य के लिए फ़ायदेमंद है। मेथी और अजवाइन के साथ लेने पर वजन घटाने में उपयोगी है। जहरीले जीवों के काटने या डंक लगने पर इसका उपयोग बहुत अच्छा होता है। आम के अचार में भी प्रयोग किया जाता है। कुछ सब्जियों में छौंक के साथ भी प्रयोग किया जाता है दोस्तों। जिन लोगों को कब्ज या पेट वाली बीमारियां हैं उनके लिए तो यह रामबाण औषधि का काम करती है। पेट की बीमारियों के लिए इसमें दो औषधि और मिलाकर प्रयोग किया जाता है। इन तीनों औषधियों को त्रियोग भी कहा जाता है। तीनों औषधियों में मेथी दाना, जमाड़ और काली जीरी का सही अनुपात होता है। यह तीनों चीज़ें आपको आराम से मिल सकती हैं और तीनों ही औषधीय गुणों से भरपूर होती हैं दोस्तों। लेकिन यह गर्म तासीर की होती है और सभी के लिए उपयोगी और उपयुक्त हो यह आवश्यक नहीं है। इसीलिए इसका प्रयोग करने से पहले किसी अच्छे आयुर्वेदाचार्य से परामर्श अवश्य ले लें। वजन घटाने के लिए काली जीरी का प्रयोग। 100 ग्राम मेथी लीजिए, 40 ग्राम अजवाइन लीजिए, 20 ग्राम काली जीरी लीजिए। इन सबको अलग अलग हल्का भून लें। अब इसे मिलाकर हवा बंद डब्बे में रख लें। एक चम्मच रोज़ सोने से पहले हल्के गुनगुने पानी के साथ सेवन करें, आपका वज़न कम हो जाएगा दोस्तों। यह महिलाओं के लिए वज़न घटाने का एक विशेष उपाय है। इस पाउडर से पाचन शक्ति में भी सुधार होता है दोस्तों। इस औषधि के अन्य भी बहुत सारे लाभ हैं दोस्तों, जैसे गठिया, हड्डियों की बीमारियां, आँखों की रोशनी, बालों का विकास और शरीर में रक्त संचार उत्तेजित होता है। कफ यानी कि खांसी में आराम मिलता है। शरीर की रक्त वाहिनियाँ शुद्ध होंगी, स्त्रियों में होने वाली तकलीफें दूर होते हैं दोस्तों। तो देखा दोस्तों आप सभी ने कि ये काली जीरी किस प्रकार से हमारे लिए लाभप्रद साबित होती है। अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे दोस्तों कुछ और महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।